मैं सुबह आ गया हूँ नई वीडियो के साथ आप देख रहे हैं पाइथन सुबह तो यार कही सारे प्रोजेक्ट करने के बाद आप मन किया यार पाइथन को यार बेसिक से समझते हैं सारा स्टार्टिंग से लिए एडवांस तक जिसके यह फायदा होगा कि जिसको पाइथन नहीं आता होगो वह भी सीख सकता है तो शुरू करते हैं तो यार अपने कोर्स को ओवर्व्यू दे देता हूं जैसे इसमें मैं अपना बेशिक लेकर एडवांस तक कंप्लीट करहाऊ तो इसके लिए मैंने बनाएं नोट्स दिखाता हूं जैसे कि एक ओवर्व्यू तेग उसके बाद हम अपना फर्स्ट प्रोग्राम बनाएंगे हेलो वर्ड फिर उसके बाद हम बेसिक बेसिक चीजे सीखेंगे जैसे पाइथन ऑपरेटर डेटर टाइप्स और यह कुछ मूटेबल इंड मूटेबल टाइप से इडरेट असलाइसिंग यह सारी चीज आ जाएंगे हमारी बेसिक में जो की हम जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाएंगी तो हमारी उसका थोड़ा मोडूरेट से एडवांस लेबल पर जाएंगे जैसे कि मोडियूल कुछ यह से लेकर advanced complete हो जाएगा उसके बाद हम कुछ लाइबरेरी करेंगे जैसे कि यह लाइबरेरी अच्किल काफी यूज में चल लिए डेटा साइंस के लिए वैसे नमपाई और सिखांगा यूज कैसे करते हैं तो python के लिए एक software download करना पड़ेगा मैं बता देता हूं download करना तो मैं बाद में बताऊंगा जैसे यह मैंने visual studio code कर रखा है इसमें करने में बहुत आसानी होती है यह करेंगे इसको मैं बताऊंगा कैसे install करना कैसे इसका setup करना है और इसके साथ साथ हमें चाहिए python python 3.10 जो यह नया latest version है यह हमें download करना पड़ेगा यह मैं setup आपको करना बता दूँगा वीडियो में बाकि यह overview था मेरे जाना है जैसे python में तो इतने topic की जरूरत पड़ती है इनको थोड़ा deep में पड़ना पड़ता है यही सब चीज रेंज iteration वगएरा oops concept आता है यही होता है इसको लगबग approach something शायद 15-20 आस तक का टाइम लगए गहन में लगबग 25 या 30 वीडियो शायद 10-10 मिनट की मान सकते हैं विदिन और शायद दो मंत तो लग जाएंगे इसको complete होने में और अगर किसी को जैसे को पड़ता है complete course और किसी को certificate चाहिए तो उसके लिए मैं end video में number डाल दूँगा जिसके तुरू certificate मिल जाएगा उसको ठेंक यू और वीडियो जरूर देखना क्योंकि सारा basic से लिएक है और अज को lumps क जाएगा जड़ता है